दोस्तों, मैं आपको वीडियो की शुरुआत में ही बताना चाहूँगा कि आप हमारे वीडियो को देखकर कोई भी एमसीएक्स के ऊपर ट्रेडिंग ना करें। हमने कभी भी हमारे वीडियो से आपको एमसीएक्स के ऊपर ट्रेडिंग की सलाह नहीं दी है। हमने हमारे वीडियो से लगातार गोल्ड और सिल्वर के ऊपर हमारा सिर्फ नज़रिया यानी कि विश्लेषण ही शेयर किया है। तो अगर आप हमारा वीडियो देखकर कोई भी ट्रेडिंग करते हो तो आपको अपने रिस्क के अनुसार ही काम करना चाहिए, क्योंकि हमने आपको कभी भी हमारे वीडियो से कोई भी ट्रेडिंग की सलाह नहीं दी है। हम ये ज़रूर कहेंगे कि हमने हमारे वीडियो से लगातार इन्वेस्टमेंट की ही बात की है, तो कृपया ये बात को ध्यान में रखें। दोस्तों, आज अमेरिका के अंदर भारतीय समय अनुसार शाम के सात बजे महत्वपूर्ण यूएस जीडीपी का डेटा आने वाला है। ये डेटा बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो ये डेटा के ऊपर ध्यान डेफिनेटली रखें। उसी तरह से भारतीय समय अनुसार शाम के सात बजे अमेरिका के अंदर और एक महत्वपूर्ण इकोनॉमिकल डेटा आने वाला है और ये इकोनॉमिकल डेटा है यूएस PCE प्राइजेस का। हमें लगता है ये डेटा का डॉलर इंडेक्स, गोल्ड और सिल्वर पे एक बड़ा असर आ सकता है, तो ये डेटा को आप डेफिनेटली वॉच करें। दोस्तों, हमने हमारे पब्लिक वीडियो से यानी कि जो वीडियो को हमारे चैनल के ऊपर कोई भी देख सकता है, एक फरवरी 2024 से लगातार बताया था कि हमारा नज़रिया सिल्वर के अंदर अभी मंदी का नहीं है और हमें लगता है कि आने वाले दिनों में सिल्वर ऊपर जा सकता है। हमने बताने के बाद सिल्वर के अंदर गिरावट भी आई और तेज़ी भी बनी और सिल्वर अभी फिर से वही लेवल्स के पास आ चुका है जहां पर हमने हमारा नज़रिया सिल्वर के अंदर मंदी से हटा दिया था। हमने हमारे मेंबर्स को भी 1 फरवरी 2024 को सिल्वर के अंदर खरीदारी की राय दी थी और आप देख सकते हो वो समय पे सिल्वर काम कर रहा था 22.70 डॉलर के पास और अभी सिल्वर काम कर रहा है 22.40 डॉलर के पास। अमेरिका में इन्फ्लेशन का डेटा आने के बाद जब सिल्वर में गिरावट आई थी, हमने हमारे मेंबर्स को उसी तरह से पब्लिक वीडियो से ये क्लियरली बताया था कि सिल्वर जब तक वीडियो में दिखाई गई नीली लाइन को यानी कि ब्लू लाइन को नीचे की तरफ क्लोजिंग बेसिस पर नहीं तोड़ता है, हमारा नज़रिया सिल्वर के अंदर मंदी का नहीं है और वहाँ से सिल्वर के अंदर एक अच्छी तेज़ी भी बनी थी और ये तेज़ी में से 50% से भी ज़्यादा की तेज़ी अभी सिल्वर गवा चुका है।
उसी तरह से हमने आपको गोल्ड के बारे में भी ये क्लियरली बताया था कि 1 फरवरी 2024 के बाद हमारा नज़रिया गोल्ड में भी मंदी का नहीं है, लेकिन इन्फ्लेशन का डेटा आने के बाद गोल्ड के अंदर एक अच्छी गिरावट आई थी। लेकिन उसी दिन तुरंत वीडियो बनाकर, उसी तरह से दूसरे दिन भी तुरंत वीडियो बनाकर हमने आपको ये क्लियरली बताया था कि गोल्ड जब तक डेली चार्ट के ऊपर 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर है, हमारा नज़रिया गोल्ड में मंदी का नहीं है। और उसके बाद आपने देखा गोल्ड के अंदर वहाँ से एक अच्छी तेज़ी बनी है और गोल्ड अभी वहीं पर काम कर रहा है जहाँ पर हमने हमारा नज़रिया मंदी से हटा दिया था। हमने हमारे मेंबर्स को 1 फरवरी 2024 को जब गोल्ड 2038 डॉलर के पास काम कर रहा था, खरीदारी की राय दी थी और गोल्ड अभी वहीं पर काम कर रहा है। हमने हमारे पूरे फरवरी महीने के अंदर सिर्फ एक ट्रेड ही गोल्ड सिल्वर के अंदर हमारे मेंबर्स को दिया है और हमने उन्हें ये क्लियरली बताया है कि ये ट्रेड पोजिशनल है। हमारे कुछ यूट्यूब के दोस्त उसी तरह से मेंबर्स हमारे वीडियोस के ऊपर कमेंट करके लगातार बता रहे हैं कि आपका नज़रिया गलत है और आपके नज़रिए की वजह से लोगों को लॉस हो रहा है। मैं उन्हें बताना चाहूँगा कि हमारे जो वीडियोस पब्लिक के लिए अवेलेबल है, यानी कि जिसे कोई भी देख सकता है, हमने आपको कभी भी ट्रेडिंग की सलाह नहीं दी है और वीडियो के अंदर लगातार बताया है कि आप हमारे वीडियो को देखकर कोई भी ट्रेडिंग ना करें। हम सिर्फ इन्वेस्टमेंट की ही बात पब्लिक वीडियो से करते हैं। हमारे मेंबर्स के लिए हमने डेफिनेटली ट्रेड दिया है। फरवरी 2024 में हमने गोल्ड और सिल्वर के अंदर सिर्फ एक ट्रेड पोजिशनल बेसिस पर दिया था और वो ट्रेड दिया गया था 1 फरवरी 2024 को, जब सिल्वर काम कर रहा था 22.70 डॉलर के पास और सिल्वर अभी काम कर रहा है 22.40 डॉलर के पास। हमने ये ट्रेड के लिए स्टॉप लॉस भी दिया था जो अब तक ट्रिगर नहीं हुआ है, तो हमें छोटा लॉस हो रहा है लेकिन हमारा स्टॉप लॉस अभी भी ट्रिगर नहीं है। गोल्ड के लिए हमने हमारे मेंबर्स को ये क्लियरली बताया था कि हमारा स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ है, लेकिन अगर कोई एक दिन का इंतज़ार करना चाहता है तो वो ट्रेड में बना रह सकता है। दूसरे दिन तुरंत वीडियो बनाकर हमने हमारे मेंबर्स को ये क्लियर कर दिया था कि गोल्ड जब तक 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर है, नज़रिया मंदी का ना रखे और गोल्ड वहां से फिर से एक बार वहीं पर आकर खड़ा हो चुका है जहां पर हमने खरीदारी की राय दी थी।
वीडियो ख़त्म करने से पहले मैं आपको फिर से एक बार बताना चाहूँगा कि आज भारतीय समय अनुसार शाम के सात बजे महत्वपूर्ण इकोनॉमिकल डेटा आने वाले हैं, तो ये डेटा के ऊपर ध्यान डेफिनेटली रखें, क्योंकि हमें लगता है ये डेटा का एक बड़ा असर गोल्ड और सिल्वर के ऊपर आ सकता है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.